Hi everybody, welcome to the YouTube channel of Government Girls College Taranagar. इस वीडियो लेक्चर में हम देखेंगे क्लास Osteichthyes के जनरल कैरेक्टर्स और इसका क्लासिफिकेशन। तो प्रीवियस वीडियो के अंदर हमने देखा था क्लास Chondrichthyes के जनरल कैरेक्टर्स और क्लासिफिकेशन। तो चलिए शुरू करते हैं कि क्लास Osteichthyes का नाम ये क्यों पड़ा। तो जो Osteichthyes word है ये ग्रीक लैंग्वेज के दो वर्ड से मिलकर बना है। पहला वर्ड है ओस्टियोन और दूसरा वर्ड है इक्थीज। ओस्टियोन का मतलब होता है बोन और इक्थीज का मतलब होता है फिश। तो Osteichthyes को Osteichthyes इसलिए बोला जाता है क्योंकि इनका जो एंडोस्केलेटन जो होता है, अंतःकंकाल जो होता है, वो बोन्स का बना होता है, हड्डियों का बना होता है, ठीक है। इसी वजह से इसको हम क्या बोलते हैं, Osteichthyes। तो इनका कॉमन नेम क्या होगा, बोनी फिशेज। तो चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं इसके जनरल कैरेक्टर्स। तो अगर हम इनके हैबिटेट की बात करें तो फिश एक्वाटिक होते हैं। ये सभी टाइप के जो वाटर्स होते हैं, सभी टाइप के वाटर के अंदर ये देखने को मिलते हैं, चाहे ये फ्रेश वाटर हो, ब्रैकिश वाटर हो या फिर मरीन वाटर या सॉल्ट वाटर हो। इनकी बॉडी जो होती है वो स्पिंडल शेप्ड होती है, तर्कुरूपी होती है, जिससे कि ये पानी के अंदर इजीली ट्रैवल कर सके और स्ट्रीमलाइंड होती है। तो ये एक अडेप्टेशन है इनका पानी के अंदर मूवमेंट करने का। इनके अंदर दोनों टाइप के फिन्स प्रेजेंट होते हैं, मूवमेंट के लिए इनके अंदर फिन्स पाए जाते हैं। और ये फिन्स कौन-कौन से टाइप के होते हैं, मीडियन और पेयर्ड। मीडियन जैसे कि डोर्सल फिन है, वेंट्रल फिन है या फिर एनल फिन है, कॉडल फिन है, और पेयर्ड जैसे कि पेक्टोरल फिन और पेल्विक फिन। तो ये फिन्स प्रेजेंट होते हैं दोनों टाइप के, और इन फिन्स के अंदर कार्टिलेज अथवा बोन के बने हुए फिन रेज पाए जाते हैं जो कि इनको सपोर्ट करने का काम करते हैं। इनकी जो टेल है वो कैसी होती है, होमोसर्कल होती है। तो हमने देखा था Chondrichthyes के अंदर जो टेल होती है वो हेटेरोसर्कल होती है। और तो होमोसर्कल के अंदर क्या होता है कि जो कॉडल फिन होता है उसके जो दोनों लोब्स होते हैं वो इक्वल होते हैं। तो इस टाइप की जो टेल को हम क्या बोलते हैं, होमोसर्कल। इनकी स्किन के अंदर बहुत सारी म्यूकस ग्लैंड्स देखने को मिलती है और स्किन के ऊपर अलग-अलग टाइप के डर्मल स्केल्स होते हैं। तो ये डर्मल स्केल्स बेसिकली तीन टाइप के होते हैं, गैनोइड, साइक्लोइड और टिनोइड। तो Chondrichthyes के अंदर हमने देखा था कि वहाँ पे केवल प्लेकोइड स्केल्स होते हैं, यहाँ पे तीन टाइप के स्केल्स होते हैं। कई जो स्पीशीज़ है उनके अंदर स्केल्स नहीं पाए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे प्लेकोइड स्केल्स देखने को नहीं मिलते, प्लेकोइड स्केल्स पाए जाते हैं Chondrichthyes के अंदर। इनका एंडोस्केलेटन जो होता है वो बोन्स का बना होता है, और कुछ स्पीशीज़ ऐसी भी होती हैं, कुछ ग्रुप्स ऐसे भी होते हैं जिनके अंदर ये कार्टिलेज का बना होता है, जो कि हम आगे क्लासिफिकेशन के अंदर देखेंगे। तो अगर हम इनके गर्डल्स की बात करें तो पेल्विक गर्डल जो होती है वो छोटी होती है और सिंपल होती है या फिर एब्सेंट भी होते हैं, और क्लैस्पर्स इनके अंदर नहीं पाए जाते। Chondrichthyes के अंदर क्या होता है, जो पेल्विक गर्डल होता है ये मॉडिफाई होकर किसका फॉर्मेशन करता है, क्लैस्पर का फॉर्मेशन करता है, जो कि एक कॉपुलेटरी ऑर्गन होता है, स्पर्म को डिपॉजिट करने का काम करता है। इनका माउथ या तो टर्मिनल होता है या फिर सब टर्मिनल होता है, मतलब जो बॉडी का जो एंड होता है, मतलब एकदम बॉडी का जो टिप होता है, जो शीर्ष भाग होता है, वहाँ पे ये प्रेजेंट होता है। कॉन्ड्रिक्थीज के अंदर ये कहाँ पे प्रेजेंट था? ये वेंट्रल साइड के अंदर प्रेजेंट था। इनके जबड़े जो होते हैं इनके अंदर सामान्यतः टीथ देखने को मिलते हैं और इनके अंदर क्लोएका नहीं पाया जाता है। तो क्लोएका नहीं पाया जाता तो क्या देखने को मिलेगा? एनस देखने को मिलेगा। रेस्पिरेशन के लिए गिल्स के चार पेयर होते हैं जो कि gill arches, bony gill arches के ऊपर प्रेजेंट होते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट तो यहाँ पे क्या होता है कि दोनों साइड के ऊपर एक कॉमन ऑपरकुलम होता है जो कि गिल्स को कवर करने का काम करता है। तो यहाँ पे ऑपरकुलम प्रेजेंट होता है, कॉन्ड्रिक्थिस के अंदर ऑपरकुलम नहीं था। इसके बाद हम बात करते हैं एयर ब्लेडर या स्विम ब्लेडर की। तो एयर ब्लेडर या स्विम ब्लेडर जो होता है यहाँ पे प्रेजेंट होता है और इसके अंदर कुछ के अंदर डक्ट प्रेजेंट होती है और कुछ के अंदर डक्ट प्रेजेंट नहीं होती है। और ये डक्ट क्या करती है, इसको फेरिंग से कनेक्ट करने का काम करती है। और अगर हम बात करें डिप्नोई की, ऑर्डर डिप्नोई की, तो इसके अंदर क्या होता है, एयर ब्लेडर जो होता है वो लंग के जैसा होता है, फेफड़ों के जैसा होता है। हार्ट इनका टू चैम्बर्ड होता है, तो टू चैम्बर्ड के अंदर एक ओरिकल और एक वेंट्रिकल, तो एक ओरिकल होता है एक वेंट्रिकल होता है, दो चैम्बर्स इसके अंदर देखने को मिलते हैं। और ब्लड वेस्कुलर सिस्टम हार्ट के अंदर साइनस वेनोसस और कोनस आर्टेरियोसस दोनों भाग प्रेजेंट होते हैं। इनकी जो इरिथ्रोसाइट्स है, इनकी जो आरबीसी है वो ओवल होती है, अंडाकार होती है और इसके अंदर न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। ये अपनी बॉडी के टेम्परेचर को कंट्रोल नहीं कर सकते, इनकी बॉडी का टेम्परेचर एटमॉस्फेयर के अकॉर्डिंग चेंज होता रहता है। तो ये किस टाइप के होते हैं, पाइकिलोथर्मस टाइप या कोल्ड ब्लडेड टाइप के होते हैं। एडल्ट की किडनीज मीजोनेफ्रिक होते हैं और एक्सक्रीशन की दृष्टि से ये कैसे होते हैं, यूरियोटेलिक होते हैं। और अगर हम बात करें ब्रेन से निकलने वाली नर्व्स की, क्रेनियल नर्व्स की, तो इनके अंदर क्रेनियल नर्व्स का टोटल नंबर होता है टेन पेयर्स। इंटरनल ईयर के अंदर तीन सेमी सर्कुलर कैनाल्स पाई जाती हैं। यूनिसेक्सुअल होते हैं ये, सेक्सेस इनके सेपरेट होते हैं। और इनकी जो गोनैड्स हैं वो कैसी होती हैं, पेयर्ड होते हैं। फर्टिलाइजेशन सामान्यतः इनके अंदर एक्सटर्नल होता है, कॉन्ड्रिक्थिस के अंदर ये इंटरनल था। और ये अधिकांशतः कैसे होते हैं, ओवीपेरस होते हैं, एग लेइंग फिशेज ये होती हैं। और डेवलपमेंट यूजुअली इनके अंदर कैसा होता है, डायरेक्ट होता है, मतलब किसी भी टाइप की लार्वल फॉर्म इनके अंदर देखने को नहीं मिलती है। क्लासिफिकेशन, तो क्लास Osteichthyes को दो सब क्लास के अंदर क्लासीफाई किया जाता है। पहली सब क्लास है सब क्लास सार्कोप्टेरिजाई और दूसरी क्लास है सब क्लास एक्टिनोप्टेरिजाई। तो सार्कोस का मतलब होता है फ्लैसी और टेरिजियम का मतलब है फिन, तो इनका कॉमन नाम होता है फ्लैसी फिन्ड या लोब फिन्ड फिशेज। और अगर हम बात करें एक्टिनोप्टेरिजाई की, तो एक्टिनो का मतलब होता है रे और टेरिजियम का मतलब फिन, तो इनको इनका सामान्य नाम होता है रे फिन्ड फिशेज। तो सार्कोप्टेरिजाई जो होते हैं इनके जो पेयर्ड फिन्स होते हैं ये या तो लेग के जैसे होते हैं या फिर लोब्ड होते हैं, ठीक है, जिसके अंदर बीच में क्या पाई जाती है, एक बोनी सेंट्रल एक्सिस होती है। और ये बोनी सेंट्रल एक्सिस कैसी होती है, फ्लैसी होती है, मांसल टाइप की होती है। इस वजह से इनका नाम क्या है, सार्कोप्टेरिजाई।
अगर हम बात करें एक्टिनोप्टेरिजाई की, तो एक्टिनोप्टेरिजाई के अंदर जो पेयर्ड फिन्स होते हैं इनके अंदर डर्मल फिन रेज पाई जाती है जो कि इनको सपोर्ट करते हैं, इस वजह से इनका नाम क्या है, एक्टिनोप्टेरिजाई। तो जो सार्कोप्टेरिजाई है सब क्लास, इसको दो ऑर्डर्स के अंदर क्लासीफाई किया जाता है। तो पहला ऑर्डर है अपना ऑर्डर क्रोसोप्टेरिजाई, ऑर्डर क्रोसोप्टेरिजाई। तो यहाँ पे क्रोसोई का मतलब होता है फ्रिंज, फ्रिंज या एक झालर जैसी संरचना बनती है बॉडी के चारों तरफ। तो अगर हम इनके कोडल फिन की बात करें तो कोडल फिन में चारों तरफ क्या एक फ्रिंज का फॉर्मेशन होता है। तो इनके पेड फिन तो जैसे हमने बात की लोबेट होते ही हैं, लोब्स पाई जाती है, लेकिन इनके जो कोडल फिन होते हैं उसके अंदर तीन लोब्स पाई जाती हैं, ठीक है। इसी वजह से इनका नाम क्या है, क्रोसोप्टेरिजाई। तो क्रोसोप्टेरिजाई के अंदर एक सिंगल लिविंग जीनस, एक सिंगल लिविंग जीनस इस क्लास के अंदर आता है जिसका नाम है लेटिमेरिया। तो ये आपका क्या है, एक लिविंग फॉसिल है। उसके दूसरा जो ऑर्डर है वो है डिप्नोई। तो डिप्नोई को लंग फिशेज भी कहा जाता है, ठीक है। और इसका ये नाम क्यों पड़ा, तो डाई का मतलब होता है डबल और नोई का मतलब ब्रीदिंग। तो इसके अंदर जो एयर ब्लेडर होता है वो लंग के जैसा होता है। सामान्यतः रेस्पिरेशन गिल्स के द्वारा होता है, लेकिन इनको बार बार क्या होता है, सरफेस के ऊपर आना पड़ता है। तो डबल ब्रीदिंग। लंग फिशेज की केवल तीन स्पीसीज लाइव है। ये तीन स्पीसीज कौन कौन सी है, पहली है नियोसेराटोडस, दूसरी है प्रोटोप्टेरस और तीसरी है लैपिडोसायरन। तो जब हम इवोल्यूशन पढ़ेंगे तो इवोल्यूशन के अंदर हमें इवोल्यूशन के एविडेंस पढ़ने हैं कि इवोल्यूशन रियल में हुआ है। तो उसके अंदर हम एक एग्जांपल नियोसेराटोडस का भी लेंगे डिसकंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर। उसके बाद अपना जो अगला सब क्लास है वो सब क्लास एक्टिनोप्टेरिजाई। तो इसको हम तीन इंफ्रा क्लास या फिर तीन सुपर ऑर्डर के अंदर क्लासीफाई करते हैं। और ये तीन सुपर ऑर्डर कौन कौन से हैं, पहला सुपर ऑर्डर है कॉन्ड्रोस्टाई, दूसरा है होलोस्टाई और तीसरा है टेलियोस्टाई। तो सबसे पहले देख लें हम कॉन्ड्रोस्टाई। तो कॉन्ड्रोस्टाई के अंदर कॉन्ड्रोस का मतलब होता है कार्टिलेज और ओस्टियोन का मतलब होता है बोन। तो इनके अंदर क्या होता है कि कार्टिलेज भी प्रेजेंट होती है और बोन भी प्रेजेंट होती है। तो ये जो होती है ये प्रिमिटिव रे फिन्ड फिशेज होती है, सबसे ओल्ड टाइप की ये रे फिन्ड फिशेज है और इनके अंदर जो स्केल्स हैं वो गैनोइड टाइप के होते हैं, इस वजह से इनको क्या बोला जाता है, कार्टिलेजिनस गैनोइड्स। तो इसके अंदर दो ऑर्डर्स आते हैं, पहला ऑर्डर है पॉलीप्टेरिफॉर्मिस जिसका एग्जाम्पल है पॉलीप्टेरस, और दूसरा जो ऑर्डर है वो है ऑर्डर एसीपेंसेरीफॉर्मिज जिसका एग्जाम्पल एसीपेंसर या स्टर्जियन, और दूसरा एग्जाम्पल पोलियोडोन। तो ये जो एसीपेंसर या जो स्टर्जियन है तो इसके अंदर या फिर जो एसीपेंसेरीफॉर्मिज के जो मेंबर्स हैं इनके अंदर एंडोस्केलेटन कार्टिलेज का बना होता है। तो ये एक, एक टाइप का लिंक हो गया ये बोनी फिश और कार्टिलेजिनस फिश के बीच का।
तो कॉन्ड्रोस्टाई के अंदर दो ऑर्डर्स, ऑर्डर पॉलिप्टेरिफॉर्मिज और ऑर्डर एसीपेंसेरिफॉर्मिज। दूसरा है अपना होलोफ्टाई। तो होलोफ्टाई, होलोस का मतलब होता है एंटायर, ऑफ्टियन का मतलब बोन। तो ये रे फिन्ड फिशेज होती हैं, इंटरमीडिएट रे फिन्ड फिशेज। इसके अंदर दो ऑर्डर्स आते हैं। पहला ऑर्डर है एमीफॉर्मिज, जिसका एग्जाम्पल है एमिया या बोफिन, और दूसरा ऑर्डर है सेमी ऑन्टीफॉर्मिज, जिसका एग्जाम्पल है लेपिडोस्टियस। तो सबसे एडवांस्ड टाइप की जो या जो मॉडर्न रे फिन्ड फिशेज है वो किसके अंदर आता है? टेलियोफ्टाई के अंदर। तो टेलियोस का मतलब भी कंप्लीट है और ऑफ्टन का मतलब बोन। तो ये आपकी एडवांस्ड या मॉडर्न रे फिन्ड फिशेज होती है, जिसके अंदर टोटल 15 ऑर्डर्स आते हैं। पहला ऑर्डर है ऑर्डर क्लूपीफॉर्मिस, इसका एग्जाम्पल है साल्मो या साल्मन फिश। दूसरा ऑर्डर स्कोपेलीफॉर्मिस, जिसका एग्जाम्पल है हार्पोडोन या मुंबई डक। तीसरा ऑर्डर है ऑर्डर सिप्रिनीफॉर्मिस, तो इसका एग्जाम्पल है सिप्रिनस कार्प, लेबियो, रोहू फिश, कटला और वेलागो। चौथा ऑर्डर है ऑर्डर एंग्विलीफॉर्मिस, तो इसके अंदर जो फ्रेश वाटर ईल है एंग्विला, वो इसके अंदर आता है। उसके बाद फिफ्थ ऑर्डर है बेलोनीफॉर्मिस या सिनेंटोग्नेथाई, तो इसके अंदर एक्जोसीटस या फ्लाइंग फिश आती है। उसके बाद सिक्स्थ ऑर्डर है सिनग्नेथीफॉर्मिज, तो इसके अंदर सिनग्नेथस या पाइप फिश और हिप्पोकैम्पस या सी हॉर्स इंक्लूड किए जाते हैं। सेवन्थ ऑर्डर है ओफियोसिफेलिफॉर्मिस या चैनीफॉर्मिस, तो इसके अंदर आता है ओफियोसिफेलस या चना, snake head fish. Eighth order है सिम्ब्रेंचीफॉर्मिस, इसका एग्जाम्पल है सिम्ब्रेंकस। नाइन्थ ऑर्डर है ऑर्डर मैस्टासिम्बेलीफॉर्मिस, तो इसके अंदर आता है मैस्टासिम्बेलस। टेंथ ऑर्डर है ऑर्डर पर्सीफॉर्मिस, तो इसके अंदर आता है अनाबास या फिर climbing perch. Eleventh order order Scorpaeniformes, order Scorpaeniformes, तो इसके अंदर आता है टेरोइस या स्कॉर्पियन फिश। ट्वेल्थ ऑर्डर है प्लूरोनेक्टिफॉर्मिस, तो इसका एग्जांपल है प्लूरोनेक्टिस या फिर फ्लैट फिश। थर्टींथ ऑर्डर है ऑर्डर इकेनिफॉर्मिस, तो इसके अंदर आता है इकेनिस या सकर फिश। और फोर्टीन है टेट्रा ओडोंटिफॉर्मिस, तो इसके अंदर अधिकांशतः जो पॉइजनस फिशेज हैं वो टेट्रा ओडोंटिफॉर्मिस के अंदर इंक्लूड की जाती है। इसका एग्जाम्पल है Diodon porcupine fish, Tetraodon globe fish, Ostracion trunk fish. और उसके बाद लास्ट जो ऑर्डर है वो है ऑर्डर लोफीफॉर्मिस, तो इसका एग्जाम्पल है लोफियस और एंटेनेरियस, जिसको हम क्या बोलते हैं एंगलर फिशेस। तो लोफियस और एंटेनेरियस दोनों ही एंगलर फिशेस के अंदर आते हैं। तो इस टाइप से जो आपका सबसे एडवांस्ड जो रे फिन्ड फिशेज है वो कौन सा है, टेलियोस्टाई, जिसके अंदर टोटल कितने ऑर्डर्स आते हैं, 15 ऑर्डर्स। तो ये आपका है जनरल कैरेक्टर्स और क्लासिफिकेशन क्लास Osteichthyes का। तो नेक्स्ट जो अपना वीडियो लेक्चर होगा वो होगा क्लास एम्फीबिया के ऊपर।